नमस्कार बच्चों, पिछली कक्षा में हमने अभ्यास पुस्तिका में से बोधात्मक प्रश्न और बहुविकल्प के प्रश्न के बारे में जाना था और कुछ भाषा और व्याकरण में से रिक्त स्थानों के बारे में भी जाना था। और अभी हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि आगे कौन कौन से प्रश्न हैं और उनके उत्तर किस प्रकार से लिखते हैं। तो शुरू करते हैं। शब्दों के स्थान पर कोष्टक में दिए समानार्थक शब्द का प्रयोग करके वाक्य पुनः लिखिए। तो यहाँ पे हमें कहा गया है कि यहाँ पे जो शब्द रंगीन शब्द है, एक्चुअली रंगीन शब्दों के स्थान पर जो कोष्टक यानी कि जो ब्रैकेट में हमें समानार्थक शब्द दिए हुए हैं उनका उपयोग करके हमें वाक्य को पुनः लिखना है। तो यहाँ पे पहला जो प्रश्न है वो है, लड़के वहाँ मौजूद थे और कोष्टक में दिया हुआ है उपस्थित। तो हमें इसका उत्तर लिखना है, लड़के वहाँ उपस्थित थे। तो इसका जवाब होगा लड़के वहाँ उपस्थित थे। और इसी प्रकार से बच्चों जो आगे के प्रश्न हैं उसी उनका भी हमें उत्तर लिखना है। मामूली चीज़ों के लिए मत परेशान हो, यानी कि यहाँ पे कोष्टक में दिया हुआ है साधारण। तो हमें हम यहाँ पे किस प्रकार से लिखेंगे, साधारण चीज़ों के लिए मत परेशान हो। और आगे है, कुछ जानवर खास तरह की आवाज़ निकालते हैं। यहाँ खास तरह का मतलब यहाँ पे विशेष प्रकार से है। तो अभी हम यहाँ पे लिखेंगे, कुछ जानवर विशेष प्रकार की आवाज़ निकालते हैं। और आगे है, शायद इसके बाद बोलियाँ शुरू हुई। और यहाँ पे कोष्टक में हमें दिया हुआ है संभवतः। तो इसका उत्तर होगा संभवतः इसके बाद बोलियाँ शुरू हुई। और आगे का जो है वो वो सेंटेंस कुछ इस तरह से है, हर एक भाषा की कई शाखाएं पैदा हो गई। हर एक का मतलब प्रत्येक का होता है ना, तो यहाँ पे जो प्रत्येक जो शब्द हमें दिया हुआ है उसका हम हर एक के स्थान पर उपयोग करेंगे और लिखेंगे प्रत्येक भाषा की कई शाखाएं पैदा हो गई। जो बच्चों मैं आपको बोल रही हूँ उसे हमें यहाँ पे आगे की तरफ लिखना है। और आगे का प्रश्न है, उस ज़माने में लिखने का रिवाज नहीं था। रिवाज का यानी कि जब कहते हैं रीति रिवाज प्रचलन, तो यहाँ पे प्रचलन दिया हुआ है, तो हमें उस ज़माने में लिखने का प्रचलन नहीं था, इस तरह से लिखना होगा जो कि बिल्कुल सही होगा। और आगे है, मैं चीनी लिखावट का बयान कर चुका हूँ। बयान करना का मतलब होता है एक्सप्लेन करना, वर्णन करना। तो यहाँ पे उन्होंने हमें वर्णन शब्द दिया हुआ है, तो लिखेंगे मैं चीनी लिखावट का वर्णन कर चुका हूँ।
बच्चों, मुझे आशा है कि आपको इस सब के बारे में समझ में आ गया होगा। और हम अभी बच्चों आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की तरफ, जो कि है इन शब्दों के वचन बदलिए। वचन यानी कि बच्चों जो एक वचन बहुवचन होते हैं उसे हमें बदलने हैं और लिखने हैं। तो पहला जो है वो है घोड़ा, जिसका होगा घोड़े, यानी कि जो एक घोड़ा है उसकी जगह अगर बहुत सारे घोड़े होंगे तो वहाँ पे हम लिखेंगे कि घोड़े। और आगे है गवैये, गवैये यानी कि बहुत सारे जब होते हैं उन्हें हम गवैये कहते हैं। जहाँ पे अगर एक ही गवैया यानी कि जो गाना गाते हैं, जो पिछले ज़माने में गाना गाते थे उन्हें गवैया या फिर गवैये कहते थे, तो वो बन जाएगा गवैया। और आगे है बोलियाँ, यानी कि जो बोली बोलते हैं हम लोग उसे बोलियाँ जो है बहुवचन है, जिसका एक वचन होगा बोली। और आगे है मात्राएँ। बच्चों मात्रा का अर्थ होता है क्वांटिटी, यहाँ पे उन्होंने क्वांटिटी के हिसाब से बोला है तो मात्राएँ का होगा मात्रा, थोड़ी मात्रा, बहुत ज़्यादा मात्रा है, इस तरह से जो होता है तो यहाँ पे मात्रा लिखेंगे। और आगे है जातियाँ, जो कि बहुत सारे जाति होते हैं, जैसे कि पशु में भी जातियाँ होती हैं, कुत्ते की प्रजाति अलग होती है, बिल्ली की अलग होती है, अब बंदरों की अलग होती है। तो जो एक हमें बोलना होगा तो बोलेंगे कि जाति। और आगे है शाखाएँ। शाखाएँ का मतलब है जिसे हम ब्रांचेस कहते हैं। अगर एक पेड़ की बहुत सारी शाखाएँ होती हैं, यानी कि ट्री की बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, तो हमें यहाँ पे कहना है कि शाखा यानी कि एक होगा तो जिसे हम शाखा कहेंगे। ठीक है बच्चों, और अभी यहाँ पे और कुछ शब्द दिए हुए हैं जिसके वचन आपको स्वयं से बदलना है और इसका आंसर मुझे भेजना है। ठीक है, और अभी हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। बच्चों आगे हमें दिया हुआ है एमसीक्यूज यानी कि बहुविकल्पी प्रश्न। यहाँ पे हमें बोला गया है कि दिए गए रंगीन शब्द के लिए जो विशेषण उपयुक्त नहीं है उस पर गलत का चिन्ह लगाइए। तो यहाँ पे जो हमें यहाँ पे रंगीन शब्द दिए हुए हैं उनके जो विशेषण उसके लिए उपयुक्त नहीं है उस पर हमें इस तरह का चिन्ह लगाना है। तो पहला शब्द है जानवर। जानवर यानी कि एनिमल्स, और यहाँ पे दिया हुआ है जंगली। जी बिल्कुल सही है, जंगली जानवर होते हैं ना। और आगे है पालतू। हाँ पालतू भी होते हैं। घरेलू, घरेलू यानी कि जो होम फ्रेंडली होते हैं, जिन्हें घर में रहना अच्छा लगता है, उस तरह के जानवर को घरेलू कहेंगे। रंगीन जानवर रंगीन भी होते हैं बच्चों।
नहीं, रंगीन ये सही शब्द नहीं है तो यहाँ पे हम क्रॉस का चिन्ह लगा देंगे। और आगे का शब्द है पानी। पानी यानी कि जल, वाटर। और यहाँ पे विशेषण हमें दिए हुए हैं गरम। गरम पानी होता है जिसे हम नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, गरम पानी। और लंबा, कभी आपने पानी को लंबा सुना है या फिर देखा है? नहीं ना, पानी की कोई लंबाई चौड़ाई नहीं होती है। हाँ, मगर हम ऐसा ज़रूर कहते हैं कि नदी बहुत लंबी है। हम नदी को लंबाई से नापते हैं, ना कि पानी को। तो यहाँ पे हमें क्रॉस का चिन्ह लगाना है। और आगे है ठंडा। जी, ठंडा पानी होता है ना, जब गर्मी का मौसम होता है तो हम सबको ठंडा पानी पीना अच्छा लगता है। और होता और एक है गुनगुना। हाँ, गुनगुना भी पानी होता है, यानी कि वार्म वाटर, जिसे हम कहते हैं ना लूक वार्म वाटर, जिसे गुनगुना कहते हैं, जिसे कि सुबह सुबह पीना बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। और आगे का शब्द है आदमी, यानी कि मनुष्य। आदमी, आदमी को कभी आपने लाल आदमी करके सुना है? नहीं ना, तो लाल ये जो विशेषण है वो सही नहीं है। और आगे है शहरी। हाँ, आदमी शहरी ज़रूर होता है, शहरी बाबू, शहरी आदमी ज़रूर कहते हैं। और आगे है सभ्य। हाँ, जो बहुत ज़्यादा सभ्य होता है उसे सभ्य आदमी कहते हैं, ये भी बिल्कुल सही विशेषण है। और आगे है अनपढ़। अनपढ़ का अर्थ जिसे पढ़ना लिखना नहीं आता है, जिसे अच्छे से बात करना नहीं आता है, ऐसा हम समझ सकते हैं, जिसे हम अनपढ़ कहते हैं। और आगे है किताब। किताब का, किताब यानी कि हमारी बुक, जो कि मोटी भी होती है, है ना, किताब मोटी होती है, जो बहुत बड़े बड़े बुक्स होते हैं। कभी आपने देखा होगा आपकी जो दीदी भैया होते हैं, अगर वो कॉलेज में या फिर कोई मेडिकल इंजीनियरिंग कर रहा होगा तो उनकी किताबें बहुत बड़ी बड़ी होंगी, जिसे हम मोटी किताब कहते हैं। रंगीन किताब भी होते हैं, क्योंकि किताबों में रंग बिरंगे पन्ने होते हैं तो हम कहते हैं हाँ बहुत रंगीन किताब है। मगर यहाँ पे जो अगला शब्द है कुरूप, किताबें कुरूप नहीं होती, तो यहाँ पे हम रॉन्ग का चिन्ह लगाते हैं। आगे है पतली, यानी कि जो जिसमें कम पन्ने होते हैं उसे हम कहते हैं ना पतली किताब, तो वो भी बिल्कुल सही विशेषण होगा। और आगे का जो शब्द है वो है लड़का, यानी कि बॉय। लड़के होशियार होते हैं ना, जैसे कि आप सब लोग हैं। बुद्धू, हाँ कुछ लोग बुद्धू भी होते हैं। बलवान, यानी कि जो बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है उसे हम बलवान भी कहते हैं। और आगे है रूपसी। लड़का रूपसी होता है क्या? नहीं, ये विशेषण हम लड़कियों के लिए यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे क्रॉस का चिन्ह लगा देंगे। और आगे है देश, यानी कि जो देश होते हैं, जैसे कि भारत, रशिया, चाइना, जापान, ये सारे देश हैं। और देश तेज़ होते हैं, नहीं ना? तेज़ तो साइकिल होती है, तेज़ दौड़ना होता है, तेज़ रेलगाड़ी होती है, मगर देश तेज़ नहीं होता। तो यहाँ पे क्रॉस का चिन्ह लगा देंगे। और आगे जो शब्द है वो है विकसित। हाँ, हम कहते हैं ना अमेरिका एक विकसित देश है, तो विकसित शब्द होते हैं। और आगे विशाल भी होता है, यानी कि कहते हैं कि भारत एक विशाल देश है। ताकतवर, हाँ, अभी आपने कभी सुना होगा भारत एक ताकतवर देश के रूप में उभर कर आ रहा है, तो ताकतवर भी विशेषण बिल्कुल सही है। ठीक है बच्चों, तो ये हो गए हमारे व्याकरण के रिलेटेड जो जो प्रश्न थे उनके उत्तर। और आगे आपको कुछ स्वयं से उत्तर लिखने हैं आपके अभ्यास पुस्तिका के पेज नंबर छः और सात में से, तो आपको उसको कंप्लीट करना है। मैं फिर से मिलूंगी आपसे हमारी अगली कक्षा में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।